मुगल गार्डन का नाम बदलने के बाद बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती ने दी बड़ी प्रतिक्रिया, सरकार पर किया करारा वार। जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं the think. बता दें कि बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला किया है। उन्होंने जिस मुगल गार्डन जो कि राष्ट्रपति भवन के पास है, उस मुगल गार्डन के नाम बदलने के बाद ये करारा हमला किया है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से सरकार पर वार किया है। उनका यह कहना है कि इस प्रकार से नाम बदलने से नाम बदलने की राजनीति से, नामांतरण की राजनीति से क्या देश के तमाम लोगों की समस्याएँ हल हो जाएगी, ऐसा सवाल भी उन्होंने पूछा है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से क्या लिखा है उस पर भी एक बार नजर डालते हैं। बता दें कि बहन मायावती जी लिखती हैं कि कुछ मुट्ठी भर लोगों को छोड़कर देश की समस्त जनता जबरदस्त महँगाई, गरीबी व बेरोजगारी आदि के तनावपूर्ण जीवन से त्रस्त है, जिनके निदान पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय धर्मांतरण, नामांतरण, बायकॉट व नफरती भाषणों आदि के जरिए लोगों का ध्यान बांटने का प्रयास घोर अनुचित व अति दुखद है। बहन मायावती जी का यह कहना है कि देश की जनता त्रस्त है, देश की जनता के अनेक समस्याएँ हैं, लेकिन जो सरकार है वो जनता की समस्याओं को न सुलझाते हुए बल्कि उनके तरफ इग्नोर इग्नोरेंस करते हुए, उसकी तरफ ध्यान न देते हुए इस प्रकार की राजनीति कर रही हैं, हिंदू मुसलमान की राजनीति कर रही हैं। जिस प्रकार मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान रखा गया है, तो बहन मायावती जी का यह कहना है कि इससे क्या ही हो जाएगा, कितनी बहु, इस देश की तमाम जनता की समस्या क्या सुलझ पाएगी, ऐसा बड़ा सवाल उन्होंने किया है। उन्होंने इस देश के अंदर जनता जिस महँगाई से जूझ रही है, गरीबी से त्रस्त है, बेरोजगारी से परेशान है, इन तमाम मामलों को लेकर बहन मायावती जी ने केंद्र सरकार पर वार किया है। और केंद्र सरकार की जो राजनीति है या जो काम करने का तरीका है, उस तरीके को ध्यान में रखकर बहन मायावती जी का यह कहना है कि यह काम करने का तरीका अति दुखद है, क्योंकि जनता की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है, बल्कि नेम प्लेट बदले जा रहा है। इस प्रकार बहन मायावती जी का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने आगे अपने इस ट्वीट में लिखा है कि ताजा घटनाक्रम में राष्ट्रपति भवन के मशहूर मुगल गार्डन का नाम बदलने से क्या देश व यहाँ के करोड़ों लोगों के दिन प्रतिदिन की ज्वलंत समस्याएँ दूर हो जाएगी, वरना फिर आम जनता इसे भी सरकार द्वारा अपनी कमियों व विफलताओं पर पर्दा डालने का ही प्रयास मानेगी। बहन मायावती जी का यह कहना है कि मुगल गार्डन का अगर नाम भी बदल दिया, दिया जा रहा है तो इससे क्या देश के जनता की समस्याएँ हल हो जाएगी, देश की जनता जो है समस्याग्रस्त है तो इनकी समस्याएँ जो है खत्म हो जाएगी क्या, ये बहन मायावती जी सवाल कर रही। वही वही ये भी उनका यह भी कहना है कि देश के अंदर इस प्रकार की, इस प्रकार की राजनीति होना ये दुखद है। उन्होंने कहा है कि नाम बदलना या फिर नेमप्लेट बदलना, नामांतरण करना या धर्मांतरण जैसे मुद्दों को उठाना ये मामले सिर्फ अपनी विफलताओं को छुपाने का मामला है और अब इस देश की जनता समझ रही है कि केंद्र सरकार जो है अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए कुछ ऐसा ही काम करती है, नेम प्लेट बदलती है और विवादित मुद्दों को छेड़ती है, ना कि महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी, इन मामलों को सुलझाने के लिए किसी प्रकार का बड़ा ठोस कदम ले रही। बहन मायावती जी ने केंद्र सरकार पर वार करते हुए लोगों की समस्याओं की तरफ ध्यान आकर्षित करने का भी प्रयास किया है, लेकिन बीजेपी की जो राजनीति है वो धर्म अधर्म से बाहर निकल नहीं रही। धर्म के बाद धर्म, मंदिर, मस्जिद, राम मंदिर, इन तमाम घटनाओं पर ही टिकी रहती हैं। उसके बाद अब मुगल गार्डन को जो है वो टारगेट करके उसका अमृत उद्यान नाम रखा गया। हालांकि मुगल गार्डन में रंग बिरंगी फूल हैं और अनेक प्रकार के गुलाब और अलग-अलग प्रकार के फूलों के लिए वो प्रसिद्ध है। मुगल गार्डन का मुगलों से कोई संबंध नहीं है, लेकिन अंग्रेजों ने उसका नाम मुगल गार्डन रखा था, ना ही इसका संबंध किसी मुस्लिम कम्युनिटी से आता है। लेकिन बात ऐसी है कि बीजेपी सरकार को विवादित मुद्दे क्रिएट करना, जो नॉन इशू है उसको इशू बनाने के लिए बीजेपी की सरकार, केंद्र सरकार लगातार काम करती रही है और आज भी कर रही है। जिस प्रकार से उनको उनके बीजेपी सरकार पर, केंद्र सरकार पर सवाल किए जाते हैं, रोजगार को लेकर सवाल किए जाते हैं, एजुकेशन सिस्टम को लेकर सवाल किए जाते हैं, महंगाई को लेकर, तो सवाल नहीं करना चाहिए। तो उनका ध्यान भटकाने के लिए, डाइवर्ट करने के लिए इस प्रकार के नए इशू क्रिएट किए जाते हैं, जो कि नॉन इशू है उसे इशू बनाया जाता है। और बहन मायावती जी ने इस पर बड़ा सवाल किया है। आपका क्या मानना है, आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बने रहे the thing पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।